नमस्कार दोस्तों, मैं सुशील कुमार आपका स्वागत करता हूं सुशील जोन में। दोस्तों इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं ई श्रम कार्ड क्या है, कैसे बनाना है और बनाने से सबसे पहले बात कि ये बनाना क्यों है, इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, ये क्यों बनवाया जा रहा है, अगर आप बनाते हैं तो आपको इससे क्या बेनिफिट मिलने वाला है और मेन खास बात यह है कि कौन-कौन इंसान बनवा सकता है। अभी बहुत वायरल वीडियो हो रही है, बहुत चर्चा है E-Shram card के बारे में कि ई श्रम कार्ड बनवा लो, इतने पैसे मिलेंगे, उतने पैसे मिलेंगे। तो हम इस वीडियो में यही देखने जा रहे हैं E-Shram card के क्या फ़ायदा है और कौन-कौन ई श्रम कार्ड को बनवा सकता है, क्या आप एलिजिबल हैं या नहीं है, इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा। तो दोस्तों ये आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा, ये हमारा ऑब्जेक्टिव ऑफ E shram card है। इसके क्या मकसद हैं, ऑब्जेक्टिव क्यों बनवाया जा रहा है ई श्रम कार्ड। तो दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है unique step taken by the government of India, centralise data will there of all category of labours. इसका मतलब दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा एक कदम उठाया गया है जिसमें जितने भी हमारे अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लेबर हैं, यहाँ पे मतलब असंगठित श्रमिक जो हैं, उनका डेटा कलेक्ट किया जा रहा है, उनका एक तरह से डेटाबेस बनाया जा रहा है। जैसे अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कौन कौन आते हैं, जैसे माइग्रेंट वर्कर हो गए, फार्मर हो गए, रिक्शा वाले हो गए, मछली पालने वाले हो गए, बार्बर हो गए, ड्राइवर हो गए, मनरेगा में काम करने वाले वर्कर हो गए, आशा वर्कर हो गए। तो दोस्तों हमारे पास एक लिस्ट है कि कौन कौन व्यक्ति ई श्रम कार्ड बना सकता है, मैं आपको दिखा दूंगा। तो दोस्तों उससे पहले हम देख लेते हैं कि ई श्रम कार्ड बनवाने के क्या फ़ायदे हैं और साथ ही साथ क्या नुकसान होने वाले हैं। तो चलिए हम देखते हैं आगे इस वीडियो में कि क्या हमको फ़ायदा है और क्या नुकसान है। तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा बेनिफिट्स ऑफ ई श्रम। हम आपको समझा देते हैं ई श्रम कार्ड में क्या क्या आपको बेनिफिट मिलने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ लिखा हुआ है government issue a unique identity card with Aadhaar KYC valid in pan India. मतलब गवर्नमेंट जो है, सरकार जो है, आपको एक यूनिक आईडी कार्ड देगा जो आपको पूरे इंडिया में वैलिड होगा, जो आधार कार्ड से लिंक होगा आपका, मतलब आधार के साथ केवाईसी किया जाएगा उसका। और दोस्तों यहाँ पे सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है centralise data of labour will be linked with their bank account so that they can easily get the benefits. जितने भी हमारे असंगठित श्रमिक हैं उनका अकाउंट जो बनाया जाएगा इस श्रम का, इस श्रम पे, उनको अपने बैंक अकाउंट से ऐड कर दिया जाएगा ताकि भविष्य में अगर कोई बेनिफिट मिलना हो, यदि सरकार को देना हो कोई बेनिफिट, तो डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट में दिया जा सके। और तीसरा पॉइंट दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है company can easily track the labour with the help of e Shram card and they can provide them work. कोई भी कंपनी है अगर वर्क लेना चाहती है श्रमिकों से, तो जो सरकार से डेटा वो कलेक्ट कर लेगी, वहाँ से आपको डायरेक्ट वो वर्क प्रोवाइड कर देगी, क्योंकि उनके पास पूरा डेटा ब्यौरा है कि कौन कौन व्यक्ति ई श्रम कार्ड पे रजिस्ट्रेशन किया हुआ है। और दोस्तों चौथा पॉइंट दोस्तों यहाँ पे क्या है कि उनको पीएम सुरक्षा बीमा योजना यानी बीमा किया जाएगा।
इंश्योरेंस एक तरह से दिया जाएगा। अगर एक्सीडेंटल डेथ होता है तो दो लाख रुपए का, और अगर ए वो अपना एक पैर या हाथ या आँख खो देते हैं तो उनको एक लाख रुपया इसमें दिया जाएगा। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा दो लाख रुपये एक्सीडेंटल डेथ पे है और हमारा सिंगल आई हैंड और लेग लॉस पे वन लाख रुपया का बीमा है दोस्तों। बट दोस्तों ये तो हमारा बेनिफिट हो गया। और दोस्तों आप नुकसान में देख लीजिए, नुकसान ना कहें या जैसे आप हम लोग जो बीमा करवाते हैं तो उसका प्रीमियम भरना पड़ता है। तो दोस्तों इसी तरह जो आप बैंक अकाउंट इसमें लिंक करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट से बारह रुपये महीना का कटेंगे। ये हमारा पीएम सुरक्षा बीमा योजना जो है उसका टर्म एंड कंडीशन है। तो जो बीमा आपका होगा उसका बारह रुपया, सॉरी साल का कटेगा आपको, महीना का नहीं साल का आपको बारह रुपया कटेगा, यानी महीना में वन रुपीज। तो दोस्तों यही हमारा टर्म एंड कंडीशन है ई श्रम कार्ड का। चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं ई श्रम कार्ड कौन कौन bnwa सकता है, क्या आप एलिजिबल हैं, क्या आप ई श्रम कार्ड bnwa सकते हैं। तो दोस्तों आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे है असंगठित श्रमिक के कुछ उदाहरण दिए गए हैं। यदि इनमें से आप कोई हैं तो आप ई श्रम कार्ड bnwa सकते हैं। आप वीडियो को पॉज करके लाइन से पढ़ लें क्या क्या लिखा हुआ है। इसमें से अगर आपका नाम आता है, आप ये काम करते हैं तो आप ई श्रम कार्ड bnwa सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए दोस्तों आगे हम देखते हैं ई श्रम कार्ड कैसे बना सकते हैं। दोस्तों आप ई श्रम कार्ड खुद से बना सकते हैं अपने मोबाइल या कंप्यूटर या लैपटॉप की सहायता से, या आप कहीं सीएससी केंद्र पे जाकर दुकान पे भी आप bnwa सकते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई रुपया नहीं देना है बनवाने में। तो चलिए दोस्तों हम आ गए हैं ई श्रम के official website e Shram dot G O V dot in. आपको ये वेबसाइट ओपन कर लेना है, इसी पे आपको ई श्रम कार्ड बनाया जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है रजिस्टर ऑन ई श्रम, यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों रजिस्टर पे क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको लिखा हुआ है information required for registration. Registration के लिए आपके पास क्या क्या होना चाहिए। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला पॉइंट तो आपका आधार नंबर होना चाहिए। दूसरा पॉइंट आपका जो मोबाइल नंबर है आधार से लिंक होना चाहिए और मोबाइल ऑन होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपके पास आधार से लिंक वाला मोबाइल नंबर पास में है तो आप खुद से ही बना सकते हैं। अगर आपके पास आधार वाला मोबाइल नहीं है तो आप सीएससी केंद्र पर जाके bnwa सकते हैं, जहां आपको बायोमेट्रिक लिया जाएगा, आपका अंगूठा लिया जाएगा और आपका श्रम कार्ड बना दिया जाएगा। तीसरा ऑप्शन दोस्तों बैंक अकाउंट डिटेल्स, मतलब आपके पास बैंक खाता होना चाहिए आपके नाम से। और आपका एज जो है दोस्तों, मेन पॉइंट जो है एज, कितने साल से कितने साल वाले बना सकते हैं, तो 16 साल से उनसठ साल के बीच में जो है वो ई श्रम कार्ड bnwa सकते हैं। अगर आपका 16 साल से नीचे है या उनसठ साल से ज़्यादा है तो भी आप ई श्रम कार्ड नहीं bnwa सकते हैं। तो चलिए प्रोसेस देखते हैं कैसे हमको बनाना है, कैसे इस पर रजिस्ट्रेशन करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है Aadhaar link mobile number is preferred, इसमें आपको मोबाइल नंबर पुटअप कर देना है। फिर दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे कैप्चा जो लिखा हुआ है आपको इसमें भर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है employ provident fund organisation E और E P S I C आपको दोनों में नो नो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे सेंड ओ टी पी का ऑप्शन है, आपको सेंड ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सेंड ओ टी पी पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा और आपके मोबाइल पे ओ टी पी आ चुका होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर दिखाई देगा और यहाँ पे आपको ओ टी पी भरने का ऑप्शन है, तो आप ओ टी पी डालकर नीचे जो सबमिट लिखा है उस पर क्लिक कर दें। तो दोस्तों सबमिट पर क्लिक करते ही आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपको आधार नंबर मांगा जाएगा, तो आप अपना आधार नंबर यहाँ डाल दें। फिर दोस्तों नीचे यहाँ पे चेक बॉक्स है, बॉक्स जैसा बना हुआ है, उस पर आपको क्लिक कर देना है और नीचे जो सबमिट का ऑप्शन यहाँ पे है आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इसमें दोस्तों यहाँ पे ओटीपी डालने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पे ओटीपी आपके मोबाइल पे आ चुका होगा, जो आधार से लिंक मोबाइल है, ओटीपी यहाँ पे दर्ज कर दें और नीचे जो वैलिडेट का ऑप्शन है वैलिडेट पर क्लिक कर दें। तो दोस्तों जैसे ही आप वैलिडेट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको आधार कार्ड से जो भी आपका डेटा है यहाँ पे दिखा दिया जाएगा। आपका नाम, date of birth, gender, address, जो भी आपके आधार कार्ड पर लिखा हुआ है यहाँ दिखाई दे देगा और जो आपका आधार कार्ड का फोटो है वो भी यहाँ दिखा देगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे इतने सारे हमारे स्टेप हैं। जो पहला स्टेप है योर पर्सनल पार्टिकुलर पर आधार, आपके आधार से जो हमारा जो डेटा कलेक्ट किया वो यहाँ पे दिखा रहा है। फिर दोस्तों इसी पेज में थोड़ा नीचे आने पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है I agree that all the information shown above are correct, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और नीचे continue to enter other details, continue पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही दोस्तों आपका दूसरा ऑप्शन पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आ जाएगा। ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन यानी दूसरा स्टेप में आ जाएगा। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डाला हुआ है पहले से, फिर इमरजेंसी मोबाइल नंबर पूछेगा। यदि आपको इमरजेंसी मोबाइल नंबर जैसे मम्मी पापा भाई बहन किसी से देना चाहते हैं तो आप इसमें घर वाले का नंबर दे सकते हैं। फिर आपका ईमेल आईडी पूछ रहा है। ये जो दोनों हमारा है इमरजेंसी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी जरूरी नहीं है, अगर आपके पास है तो दे और नहीं है तो आप छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैरिटियल स्टेटस है, यानी आप मैरिड है या अनमैरिड है वो डालना है। फिर फादर्स नेम है, फिर सोशल कैटेगरी, दोस्तों आप किस कैटेगरी से आते हैं, BC, OBC, general, SC, ST जो भी है आप इसमें कैटेगरी डाल सकते हैं। फिर आपका ब्लड ग्रुप का ऑप्शन है, ये जरूरी नहीं है, आप छोड़ भी सकते हैं। फिर आपको डिफरेंशियली एबल्ड यानी आप डी क्यू कोटा में हैं यानी विकलांग हैं, यस या नो आप यहाँ डाल दें। उसके बाद दोस्तों नॉमिनी डिटेल्स आपको पूछा जाएगा, आप नॉमिनी तौर पे किसे रख, रखना चाहते हैं, क्योंकि आपका यहाँ बीमा भी तो किया जा रहा है ना, तो अगर आपको बीमा का लाभ मिलेगा डेथ के बाद या एक्सीडेंटल के बाद किसे मिलेगा, वो पैसा किसे मिलेगा, तो आप नॉमिनी में आप किसी का भी नाम यहाँ डाल सकते हैं। तो आप जिसे डालेंगे तो उनका डेट ऑफ बर्थ भी डालना है और उनका जेंडर डालना है और जो नॉमिनी है वो किस जेंडर है, मेल है फीमेल है, और नॉमिनी से आपका रिलेशनशिप क्या है, फादर है, ब्रदर है, सिस्टर है, मदर जो भी है वो डाल देना है। अगर नॉमिनी 18 से बिलो है तो उनका गार्जियन का भी नाम डालना है, मतलब अठारह साल से नीचे है तो गार्जियन का एड्रेस भी डालना है और गार्जियन का डेट ऑफ बर्थ भी डालना है दोस्तों। अगर नॉमिनी 18 साल से नीचे है तब, अगर नॉमिनी का एज 18 साल से ज़्यादा है तो आपको गार्जियन का डिटेल्स नहीं डालना पड़ेगा।
तो मैंने डेट ऑफ बर्थ यहाँ ऐसे डेमो में डाल दिया है दो हज़ार इक्कीस का, तो अठारह साल से नीचे हो गया, तो आपको गार्जियन का नाम इसमें डालना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सब भरने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर दें। तो दोस्तों क्लिक करते ही आपका तीसरा स्टेप आ जाएगा एड्रेस का। इसमें दोस्तों आपको एड्रेस फिल करना है, तो आपका जो भी एड्रेस है घर का आप यहाँ फिल कर दें। हाउस नंबर डालना है, फिर लोकेलिटी डालना है, स्टेट डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, तो सब डिस्ट्रिक्ट डालना है और पिन कोड डालना है, आप इसमें डाल दें दोस्तों। फिर दोस्तों आपको नीचे का ऑप्शन है स्टेइंग एट करेंट लोकेशन, इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने इतना सारा लिस्ट आ जाएगा। मतलब इसका ये हुआ कि आप जो लोकेशन का एड्रेस डाल रहे हैं वो आप वहाँ कितने साल से रह रहे हैं, एक साल से कम से, एक साल, एक दो साल से, दो तीन साल से, तीन चार साल से, या मतलब जो भी आप जितने साल से रह रहे हैं चूज कर लें, यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। या पच्चीस साल से ज़्यादा से रह रहे हैं तो मोर देन ट्वेंटी फाइव ईयर्स डाल दें। तो आप जितने समय से रह रहे हैं आप उस हिसाब से यह इस ऑप्शन को आप चुन लें। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, is present address same as current address, आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो करेंट एड्रेस सेम है, तो दोनों सेम आपका एड्रेस है तो आप क्लिक यहाँ कर दें। फिर उसके बाद दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप नीचे सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। तो दोस्तों जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो एड्रेस का काम कंप्लीट हो गया। फिर हमारा ये चौथा स्टेप आ गया है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, मतलब इसमें आपको पढ़ाई लिखाई के बारे में पूछा जाएगा, आप कितना पढ़े लिखे हैं नहीं पढ़े लिखे हैं, इसमें आपको डालना है। तो पहला ऑप्शन है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपका क्या क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएट है, मैट्रिक है, अशिक्षित हैं, शिक्षित हैं, जो भी है इसमें आप बहुत सारे उसमें ऑप्शन आता है, आप जो भी ऑप्शन आपका आपके लायक है आप वो चूज कर लें। फिर एजुकेशन सर्टिफिकेशन है, सर्टिफिकेट देना है तो ज़रूरी नहीं है, आप दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं। फिर मंथली इनकम स्लैब है दोस्तों, ये दोस्तों मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको यहाँ ध्यान देना है। दोस्तों जैसे ही आप मंथली इनकम स्लैब पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, ये तीन दो पाँच ऑप्शन इसमें है, मतलब आपका मंथली इनकम कितना महीना में आप कमाते हैं, दस हज़ार या दस हज़ार से कम पहला ऑप्शन है, दूसरा दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में, पंद्रह हज़ार से अठारह हज़ार, अठारह हज़ार से इक्कीस हज़ार और इक्कीस हज़ार से ज़्यादा। तो अगर आपका दस हज़ार से कम पेमेंट है तो आप दस हज़ार एंड बिलो सेलेक्ट कर लें पहला ऑप्शन, अन्यथा जो भी आपका सूट करता है आपके पेमेंट के हिसाब से आप वो चूज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ इनकम सर्टिफिकेट डालना है तो ज़रूरी नहीं है, यहाँ पे डाल भी सकते हैं आप, नहीं भी डाल सकते हैं। फिर नीचे में आपका सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन है तो इस पर आप क्लिक कर दें। तो दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं आपका पांचवा स्टेप ओपन हो जाएगा, ऑक्यूपेशन स्किल, आपका क्या आप काम करते हैं, क्या आपका स्किल है, क्या आप काम करते हैं, इसमें आपको पूरा डिटेल्स इसमें भरना है। तो सबसे पहला ऑप्शन है प्राइमरी ऑक्यूपेशन, आप क्या काम करते हैं, जैसे कारपेंटर हैं, ड्राइवर हैं, फिशरमैन हैं, दूध बेचने वाले हैं, रिक्शा चलाने वाले हैं, जो भी आप हैं, जैसे टाइप कीजिए तो ऑप्शन ढेर सारा आ जाएगा, आप सेलेक्ट कर लें। दूसरा फिर वर्किंग एक्सपीरियंस, आप कितने साल से कर रहे हैं, इसमें वन ईयर कम से कम आपको चाहिए, वन ईयर टू ईयर जितने साल से आप काम कर रहे हैं इसमें आप डाल दें।
फिर दोस्तों सेकेंडरी ऑप्शन है, यहाँ पे आपको सेकेंडरी ऑप्शन पूछ, ऑक्यूपेशन सॉरी ऑक्यूपेशन पूछ रहा है, तो सेकेंडरी ऑक्यूपेशन जरूरी नहीं है, डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। फिर ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट है, ये भी जरूरी नहीं है, आप खाली छोड़ दें। और दोस्तों नीचे how did you acquire skill, आपने स्किल कैसे मिला आपको, कहाँ से प्राप्त किया, स्किल टू बी अपग्रेडेड, तो आप ये दोनों खाली छोड़ सकते हैं, जरूरी सब नहीं है। फिर नीचे दोस्तों आप सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। तो दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो लास्ट स्टेप यानी छठा स्टेप ये ओपन हो जाता है और आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने होने को है। तो छठा स्टेप जो मेन स्टेप हमारा जहां बैंक डिटेल्स पूछ रहा है, तो सबसे पहले तो आपका बैंक अकाउंट डिटेल्स इसमें डालना है, तो बैंक अकाउंट नंबर डालना है इसमें, तो बैंक अकाउंट नंबर इसमें अपना डाल दें। फिर आपका दोबारा पूछ रहा है बैंक अकाउंट, दोबारा इसमें नंबर डाल दें। फिर अकाउंट होल्डर का नेम, आप जिस नाम से आपका बैंक अकाउंट है वो अपना नाम इसमें डाल दें, तो आप ही का नाम होगा। फिर आईएफएससी कोड जो बैंक का होता है पासवर्ड मिल जाएगा आपको लिखा हुआ, फिर आईएफएससी कोड इसमें लिख दें। फिर बैंक का नाम, आपका किस बैंक में खाता है, एसबीआई है, पीएनबी है, सीबीआई है, एचडीएफसी है, जो भी बैंक का खाता है वो बैंक का नाम इसमें लिखना है। और ब्रांच नेम, कहाँ का ब्रांच है, जैसे S B I Delhi, S B I Nagpur, जहाँ का आपका ब्रांच है वो जगह का नाम इसमें आप लिख दें। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। तो दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपका पूरा डिटेल्स भरा हुआ दिखेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको प्रिंट का भी ऑप्शन है, आप यहाँ पे से प्रिंट भी कर सकते हैं। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे आई अंडरटेक that, जो भी आपका मतलब सूचना दिए हैं, जो इन्फॉर्मेशन भरे हैं, ये सब सही है या गलत है, आपको यहाँ पे क्लेरिफाई करना है। तो आप यहाँ पे क्लिक कर दें, टिक मार दें। उसके बाद नीचे सबमिट का ऑप्शन है, आप यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर दें। अगर आप चाहते हैं कुछ बदलना, कुछ गलत भरा गया है, तो यहाँ पे आपको एडिट का भी ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, कुछ बदलाव भी आप अभी भी कर सकते हैं। तो अगर सब सही है तो आप सबमिट पर क्लिक कर दें। दोस्तों सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपका ई श्रम कार्ड बनकर तैयार हो जाएगा। तो आपके सामने ई श्रम कार्ड स्क्रीन पर आ जाएगा, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, प्रिंट भी कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यही हमारा ई श्रम कार्ड बनाने का स्टेप है। आप खुद से भी मोबाइल या कंप्यूटर से ई श्रम कार्ड अपना बना सकते हैं या अपने घर वालों का भी बना सकते हैं। अगल बगल पड़ोसी जो है जिनको नहीं आता बनाने, आप उनका सहायता कर सकते हैं, उनका आप बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा हौसला बुलंद होता है और हमें आगे वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करता है। तो दोस्तों अगर आपको ई श्रम कार्ड से रिलेटेड कोई कन्फ्यूजन है या कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या Instagram पे भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आपको जवाब जरूर मिलेगा। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तो अब तक हमारे आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लोगों के पास शेयर करना ना भूलें दोस्तों, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कर देना। Thank you, जय हिंद।